टो आज की क्लास के इंदर हम लोग बच्चो जो डिसकस करने वाले हैं वो कॉंसिटूटुशन के उपर करने वाले हैं मैं लिख देता हूँ कॉंसिटुटूटुशन बच्चो हिंदी में बोलते हैं इसको सविधान नाम सुना होगा आप लोगोंने सविधान जब भी सविधान का नाम आता है तो आपके रिमार्क में एक ही question जाता है कि सविधान होता क्या है simple सा example में आप लोग को बता देता हूँ कि अपना जो देश है हाँ जी बिल्कुल अपना देश अपना ही देश है किसी और का नहीं है अपना जो देश है इस देश को चलाने के लिए जो साधान से नियम बने हुए है जो कानून बने हुए है जो रूल बने हुए है उसी साधान से नियम को हम लोग क्या बोलते है सविधान बोलते है और सविधान एक परकार का मोलिक कानून है एक परकार का fundamental लो है अब आपको होगे सरी fundamental लो क्या होता है तो यहाँ पर एक word आ रहा है fundamental कौन सा word आ रहा है बच्चो fundamental इसको हिंदी में हम लोग कहेंगे मुलिक और बदा देता हूं कि fundamental का मतलब जया होता है fundamental का simple सा meaning हुआ मोलिक और मोलिक का माने सवरोच, सवरोच मतलब ये होता है कि इन से उपर कुछ नहीं है जैसे मैं बोलता हूँ कि मेरी fundamental needs है मेरी basic needs है मेरी मोली आव सकता है मलब ये जो मोली का आव सकता है इन से भारा परिकल्पना नहीं कर सकते जिसे रोटी, कपड़ा, मकान अगर ये नहीं मिले इन से उपर कुछ नहीं है सेम अगर मैं बात करता हूँ अपनी country के अंदर तो अपनी country में भहुत सारे rules है भहुत सारे regulations है भहुत सारे app है आप IPC पढ़ते हो, CRPC पढ़ते हो भहुत सारे rules आप पढ़ते हो तो मैं simple सा आपको बता देता हूँ कि इन सभी rules से उपर एक fundamental rule है एक fundamental law है जिसको हम लोग बोलते है Constitution सविधान थोड़ा सा हसी मजाग कर लेता हूँ बीच के अंदर यहाँ पर जैसे आपने देखा हुआ कि आप घर में भी रहते हो तो घर में भी कुछ न कुछ rule बने हुए है क्या rule बने हुए है जैसे घरवाले बोलते हैं बेटा इस टाइम पर उठके यह काम करना है भाई साब lockdown तो ऐसा आया है कि सबसे बुरी हालत बच्चों की है और खासकर आप जैसे बेरोजगार होगे मैं भी बेरोजगार हुए चिंता मत करो घरवाले बोलते हैं कि जा मटर चीन ले जा सबजे ले आप मार्केट से और आप बसते हुए फिरते हो कि भाई साब कहां जाए कहां मरे एक तो पहले इतनी टेंसन है और दूसरा क्या है कि घरवालों की सुननी पड़ती है खेर वो तो हसी मजा की चीज़ए है भाई काम करना पड़ता है मतलब घर का काम की बात कर रहा हूं कहीं बोलो कि विवेक सर ने बताया काम करना पड़ता है तो इसका मतलब यह नहीं कि भाई आप वो सारी चीज़े छोड़ दोगे ठीक है तो जैसे आपके घर के अंदर कुछ रूल्स बने हुए है और आपको उनको फोलो करना पड़ता है घर के अंदर रहते हुए कुछ रूल्स को फोलो करना पड़ता है तो अगर कोई आपसे पूछे कि सविधान है क्या बच्चो तो आपको सिंपल जवाब देना है कि सविधान एक rule book है एक नियम की किताब है खर आगे हम लोग बढ़ते हैं तो आज की class के अंदर हम लोगोंने अभी तो हमने basic बात की constitution है क्या सविधान है क्या अब थोड़ा सा बच्चो में आप लोग को बता देता हूं कि ये जो अपना constitution है ये जो अपना सविधान है ये जो rule book है इसके अंदर दिखाई देगा आपको कि total 22 parts है सविधान के 22 भाग है अब आप कहोगे sir हमने तो पढ़ा था कि सविधान के 25 भाग है अगर आप parts की counting करते हो तो counting के base पर मिलेंगे और counting के base के ऊपर कितने parts मिलेंगे 25 parts बनेंगे जब मैं आप लोग को constituent assembly पढ़ाऊंगा सविधान सभा पढ़ाऊंगा देखो मैं randomly ऐसे नहीं है कि यहां से start किया फिर वो topic मैं यहां पर आज की class के अंदर एक particular topic के ऊपर बात करूँग और मैं guarantee रेता हूं वो topic और counting के base 25 parts है तो आगे की classes के अंदर यह 22 parts कैसे है 25 parts क्या है article क्या है इस इन सब के ऊपर हम लोग detail के अंदर बात करेंगे खिर आज की class को हम लोग यहां से continue करते हैं तो आपको बच्चो constitution समझ में आ गया सविधाम समझ में आ गया आपको यह पता लग गया कि fundamental का मतलब क्या होता है कि मतलब supreme है सवरोच है इससे उपर कुछ नहीं है जैसे रोटी कपड़ा मकान हमारी fundamental basic needs है ऐसी country को चलाने के लिए कुस fundamental लोग बने हुए है देश को चलाने के लिए मोलिक कानून बने हुए है और उसी fundamental लोग को हमने नाम क्या दिया है constitution नाम दिया है खिर आगे के बेस पर 25 पार्ट से तो आज की क्लास के अंदर हम लोग देख देल करने वाले हैं पार्ट वन के साथ constitution का कौन सा पार्ट पार्ट वन आपको दिखाई भी देरा होगा constitution है एक fundamental लोग है उसके अंदर टोटल कितने पार्ट से 22 पार्ट से और उसका पार्ट वन है जो भाग एक है तो ध्यानकना पार्ट के अंदर बच्चो क्या आता है अर्टिकल आता है तो पार्ट वन के अंदर टोटल चार आर्टिकल है कौन-कौन से आर्टिकल आर्टिकल वन आर्टिकल टू आर्टिकल थी आर्टिकल फोर मैं कोसिस करूँगा कि यह जो पार्ट वन है आज की क और भारत क्यों लिखा, CELBA, Union of State पूरी चीज़े डिटेल में यहाँ पर होगी बस आप एक काम करना चोटा जब भी मेरी क्लास होती है तो आप कोपी पैन लेकर बैठना और वहाँ पर उसको नोट आउट करते हुए चलना यहाँ पर भी आपको सारी चीज़े लिखी हुई मिल जाएगी और दूसरा क्या है कि जो चीज़े बोलता हूँ मैं जो भी चीज़े बताता हूँ उसको आप नोट आउट करते हुए चलो जो भी डेली बेसिस पर चीज़े आती चाहे मैं कराँ चाहे परसांद सर हो चाहे कुलदीप सर हो चाहे रवी डागर सर हो जो भी वो लोग पढ़ाएंगे तो आप उसको नोट आउट करते हुए पढ़ते हुए चलोगे खैप आगे कॉंटेडिव करते हैं हम लोग तो मैंने आप लोग को बताया चाहे परसांद सर हो शुरुआत करते हैं तो पहले स्टेट्मेंट पढ़ना इंडिया देट इस भारत सेल विया यूनियन ओफ स्टेट यहाँ पर दो चीजे काम की है आपके लिए कौन सी काम की है एक इंडिया देट इस भारत इंडिया जो की भारत है और दूसरा कुन सा Union of State हिंदी में इसको कहेंगे इंडिया जो की भारत है राज्यों का संग होगा मुझे मैं उम्मीद करता हूँ कि आपको चीजे समझ में आ रही होगी आप उन्जाय कर रहे होंगे किलास को और जैसे जैसे टाइम पर बढ़ता जाएगा मैं गैरेंटी लेता हूँ कि आपके दिमाग के जो तार है वो धीरे धीरे खुलने लग जाएंगे आपको समझ में आएगा अच्छा बिटा यह तो यहाँ पर चीजे चल रही है हम तो अब तक यहीं जीरे थे तो धीरे धीरे चीजे समझ में आएगी आपको धीरे धीरे जैसे आप बढ़ोगे बोलते हैं ना कि धेरे वाली जो चीजे होती है वो लास तक impact डालती है गलत मत सोचना आप लोग सही बात कर रहा हूं मैं यहाँ पर तो article 1 के उपर बात करते है article 1 में देखो बिच्चों क्या लिखा हुआ है India that is भारत Salvia Union of State India जो कि भारत है राज्यों का संग होगा अब यह तो खेर इसके उपर ही बात करते हैं फिर पूरा डिटेल में पढ़ेंगे तो देखो यहाँ पर सबसे पहले अगर मैं बात करूँ यह जो article है यह आपको दो चीज़ बताएगा कुन सा article है? article 1 है question पूशता हूं किस part के अंदर है? part 1 में है और क्या पढ़ रहे हम लोग? constitution कहोगे इतना तो हमें पता है क्यों फाल तुम्हें इतना बता रहा हमें? खेर मेरे को पता है कि आप लोग कोई पता है? ठीक है खर आगे बढ़ते हैं इंडिया जो की भारत है राज्यो का संग होगा अब सबसे पहला question कि इंडिया और भारत ये जो दो word है ये सबसे ज़्यादा confuse create करते है और आज के टाइम पे अगर कोई पूछे आप से कि अपनी country का नाम क्या है? name of our country या किस article में अपनी country का नाम लिखा हुआ है? तो पहले तो एक simple सी चीज में आप लोग को बता देता हूँ कि अपने constitution में लगबख 677 टाइम 677 बार इंडिया भारत वर लिखा हुआ है मलग 600 से जादा बार इंडिया और भारत वर लिखा हुआ है तो अगर आप से question पूछले कि constitution का कौन सा article name of country बताएगा देश का नाम कौन सा article बताएगा बच्चों आप लोग के लिए लिख भी दिया मैंने हाँ पर तो अब तुरन जवाब देना कि जो सविधान का अनुच्छेद एक है वो आपको बताएगा क्या देश का नाम और सविधान के अनुच्छे देख के अनुच्छर देख देश का नाम क्या है कंट्री का नाम क्या है दो दो नाम लिखे हुए है इंडिया और दूसरा क्या नाम लिखा हुआ है भारत तो अभी recently क्या था कुछ टाइम पहले नमहा नाम के एक वेक्ती थे दिल्ली के रेजिडेंट थे उन्होंने एक पेटिशन लगाई थी सुप्रिम कोर्ट में जिसमें कहा कि भाई ये जो इंडिया नाम है न इसको हटा दो अपनी कंट्री का नाम क्या रहना चाहिए भारत रहना चाहिए तो उनकी जो पेटिशन थी उसके उपर भी मैं बात करूँगा क्या पेटिशन थी और सुप्रिम कोर्ट की क्या जिसमेंट आई उसके उपर सबसे पहले हम लोग समझते हैं आर्टिकल वन को उसके पीछे थोड़ा सा आपको बेग्गराउंड जानना पड़ेगा कि इंडिया और भारत ये दो-दो वर्ड क्यों आ रहे हैं कॉन्सिटिशन के अंदर और ये इंडिया और भारत कहां से निकल कर आया तो पहले देखना आप लोग आर्टिकल वन सविधान का अनुचेद एक क्या लिखा हुआ है इंडिया इट इस भारत सैल भी है यूनियन ओफ स्टेट तो पहले इस इंडिया और भारत को समझ लेते तो बच्चों सबसे पहले जानना जरूरी है कि ये जो इंडिया वर्ड है ये जो इंडिया है ये कहां से आया है और ये जो भारत है ये कहां से आया है तो जैसे इंडिया और भारत नाम लिये जाते है तो सीधा सीधा बच्चों के दिमाग में कॉश्यन आता है उटता है कि इंडिया की हिंडिया भारत और भारत की इंगलिस है इंडिया खेर बच्चों ऐसा कुछ ही नहीं है आज की ग्लास में डाउट क्लियर करूँगा कि इंडिया क्या है और भारत क्या है और कॉंस्टिटुशन के अंदर ये दोनों नाम क्यों रखने पड़े खेर विलियम सैट्सपेर ने कहा है कि नाम में क तो सब कुछ रखा है, अगर किसी खास का नाम चेंज कर दिया जाए तो सब कुछ चीजे चेंज हो जाएगी, तो बता देता हूं, नाम चेंज करने से कुछ जादा खास पर पड़ेगा नहीं। ills thing you like with India, India नियुम्ञेख चीज़ें दो सबसे पहले देखते हैं कि इंडिया वड ़र कहां से आया है और भारत वड कहां से आया है तो अगर मैं अगर सबस्क्राइब करना है तो थोड़त करें आज़ा से डेखना फ़सर सॢशार स मैं यह फारत कहां से दो थोड़तो साथ तो द्रोइंग के टीचर है बड़ी खुबसूरत थी भई, मजाक नहीं कर रहा, बच्चा जरूर था, लेकिन मेरी नजर उनी पे रहती थी, भाई साब खुबसूरती में उनका कोई मानी नहीं था, तो मैं क्या था कि ड्राइंग कम और उनको जादा देखता था, तो इसलिए मेरी ड्राइंग थोड़ी कमज़ोर है गई, और आपके साथ भी ऐसा हुआ होगा, अगर आपकी केमिस्ट्री कमज़ोर है, तो कहीं न कहीं आपकी केमिस्ट्री कहीं और लग रही थी, फिजिक्स के तार कहीं और जुड़े हुए थे, बायो में बोलूँगा नहीं भाई, वरना कहेंगे कि डवल मीनिंग बात ही कर रहा है, नहीं, ऐसा कुछ नहीं है, खर, तो हम लोग समझते हैं कि इंडिया वड कहां से आया, तो थोड़ा सा मैं आप लोग को बता देता हूँ, कि एक रीवर है, आपने नाम सुना होगा, इंडस रीवर या सिंधू नदी, कौन पढ़ोगे तिबबत का मानसरोवर शेतर है, वहाँ पर चेम यूंडू गलेशियर और वहां से नदी निकलती है, जिसका नाम क्या है, सिंधू नदी, खर, जब मैं जोग्रफी पढ़ाँगो तो डिटेल में बताँगो कि किस रीजन से निकली, कहां पर एंटर हुई, कहां इंडिया की तरफ आए, परिशियन लोग जब इंडिया की तरफ आए, तो उनके सफ प्रोब्लम क्या थी, कि यहां पर जो से वर्ड लिखा हुआ है, से वर्ड जो लिखा हुआ है, जो से लिखा हुआ है, से परननस नहीं करना आता था उनको, तो वो लोग से को है बोलते थ जैसे पाकिस्तान को पाकिस्तान कहा जाता था तो से को वो लोग है बोलते थे तो यहाँ पर जो से है वो से क्या बन गया है बन गया मतलब हिंदू बन गया जनरली क्या बना हिंदू बना तो वो लोग सिंदू नडी को सिंदू नहीं बोलते थे वो सिंदू को हिंदू बोलते थे और जनरली यहाँ पर एक मानियता होई कि नहीं हिंदू का मतलब है कि एक धरम से होगा तो वो लोग सिंदू को हिंदू बुलाते थे तो जब वो लोग हिंदू बुलाते थे तो उन्होंने इस रीजन को ये वाला जो रीजन है इसको नाम दिया हिंदोस क्या नाम दिया वच्चो हिंदोस नाम दिया तो सिंधू को हिंदू बुलाते थे और इस रीजन को हिंदोस नाम दिया और उन्होंने कहा कि जो हिंदोस का जो पूर्वी शेतर है जो इस्टन रीजन है उसको नाम क्या दिया हिंदुस्तान खेर मैं ज़्यादा वेद पुरान इन सब के अंदर नहीं जाओंगा मैंने वेद पढ़ा नहीं है थोड़ा वो जो पढ़ा है वो वटसप से पढ़ा है आपने भी पढ़ा होगा तो हिंदू कही ना कही नाम बना और कौन सा नाम बना यहाँ पर हिंदोस और हिंदोस से ही कौन सा नाम आया हिंदुस्तान आप देखोगे मुगल जो है मुगल भी अपने देश का नाम क्या बुलाते थे हिंदुस्तान बुलाते थे तो अपने देश का नाम हंदुस्तान है, वो कहीं ना कहीं पर्षियन लेंग्वेज है, तो यहाँ पर आपको दिखाई ले ठाएगा, यहाँ शेको है भुलाते हैं तो है हो प्रूह हिंदू हुआ और हिंदू से क्या बना हिंदूस्तान बना थीक है। और अगर यहां पर इंडस देखोगे तो इंडस से कही न कहीं इंडस आया लेटन वर्ड और इंडस से कही न कहीं कौन शा वर्ड आया इंडिया वर्ड आया तो ये तो हमने सिंपल सी स्टोरी समझ ले कि हिंदुस्तान कहां से आया और कहीं ना कहीं इंडस और इंडस से कौन सा वर्ड आया इंडिया आया अब समझते हैं कि भारत कहां से आया अब आपको मज़ा आने वाला किलास के अंदर अब मैं स्टोरी सुनाओंगा में काफी दिर से आप बोर हो रहे होंगे कि या कितना पकारा है यह लास्ट कलास में तो सही हसी मजाग कर रहा था चिंता मत करो बोर नहीं होने दूगा अब भारत की स्टोरी समझना आप लोग तो बच्चों यह समझ में आए कि देखो, आपने गीता पढ़ी होगी, नहीं पढ़ी तो बता देता हूँ, कि वोटसब पे तो ये मेसेज चलते रहते हैं, या आपने एक स्लोक पढ़ाओगा गीता गा, यदा यदा ही धर्मस से गलानीर भवती भारता, तो वहाँ पर एक वर्ड आता है, यदा यदा ही धर्म से, मैं इतनी धर्म की बाते नहीं करूँगा, यदा यदा ही धर्मस से, गलानीर भवती भारता, जब जब धर्म की हानी होती है, भारता, वहाँ पर ध्यान लखना, अपने देश का नाम भारत नहीं लिखा हूँ, वहाँ पर जो भारत वर्ड यूज किया गया है, वो जैसे आप देखोगे माभात के अंदर, जब गीता को उप्देश देते है भगवान स्रीकिरसन, तो अर्जुन को अलग-अलग नामों से पुकारते है, हे पार्त, हे कुंते, हे अर्जुन, हे भारता, तो ध्यान रखना कि भारत वहाँ पर भारता है, वो जो नाम लिया गय हुआ करते थे, भरत समराट हुआ करते थे, जो दसराज वोर के अंदर भी बताया गया है, दसराज युद के अंदर भी बताया गया है, कुस लोग बोलते कि राजा दुश्यंत और शकुंतला, उनके पुत्र भरत हुए, अब दुश्यंत और शकुंतला का नाम आ गया है, तो उनके उपर ही मैं थोड़ा सा बात करूँगा. यहाँ पर स्टोरी बतानी पड़ेगी. तो हम दुश्यंत और शकुंतला के बारे में बात करने जा रहे हैं और उन्ही के एक पुत्र हुए है कौन? तो राजा भरत और उन्ही के नाम पर देश का नाम क्या पड़ा है? भारत. तो राजा दुश्यंत और शकुंतला की स्टोरी बच्चो आपने सुनी होगी स्कूल टाइम पे और नहीं सुनी तुम आज की क्लास में समझा सुना देता हूँ बड़ी इंट्रस्टिंग स्टोरी मज़ा आएगा तो एक कहवत है कि तेरे प्यार में मैं इस तरह गिरू तो मेरी सकुंतला बंजा मैं तेरा दुश्यंत बंजा हूँ तो यहाँ पर बच्चो आपको दिखाई देता है कि प्यार में किस तरह गिरूना है कि मतलब तु मेरी सकुंतला बंजा मैं तेरा दुश्यंत बंजा हूँ मिलást, इतना तगड़ा प्रेम दिखाया है, ही रांजा वाला प्रेम नी, यहां पर दुष्ण सकुंतला वाला प्रेम है और मैं तो हमेसा क्लास के अंदर भी बच्यों को उफ्लाइन में बोलता हूं कि बेटा प्यार करना है तो प्यार करो तो दुश्यन तो शकुंतला जैसा कि एक बार बोल दिया पती ने तो एक बार के लिए वो सारी चीजे मान गई और कुछ टाइम के बाद राजा दुश्यन सारी चीजे भूल बैठे तो यहां पर ही राजा वाली चीजे नहीं करनी पोजिटिव चीजे लो प्यार से नेगिटिव मत ले के जाओ कहीं भी कई लोग रोते रहते कि लड़की ने छोड़ दिया अरे छोड़ दिया छोड़ दिया एक गई दूसरी आएगी काओगे सर ऐसा कुछ नहीं लाइन नहीं लगी हुई तो आज कल के बच्चे तो क्या होते आज कल के लड़के तो क्या होते जैसे मैं जहां पर पढ़ाता था वहां पर भी देखता था भाई साब होता क्या था कि एक रस्ते पर लड़का और लड़की दोनों जा रहे है और लड़की ने अगर तिर्ची नजर से यूँ देख लिया तो भाई सब लड़की आसे होते हैं बिल्कुल पलटके उसको साथ साथ लेकर जाते हैं तो स्कूल या कोलेज तक चल तो आज तो तो तेर को छोड़की ह तो यहां पर तो खेर ऐसा आलम है तो यह तो हसी मजाग की चीज़े बीच में चलती रहेगी तो हम बात करने वाले हैं आज की क्लास में राजा दुश्यंत और सकूंतला और उनसे जो पुत्तर हुआ भरत और उन्ही के नाम परदेश का नाम क्या पड़ा भारत आप बोर न आते आए तो चिंता मत करो आज की क्लास के अंदर वो चीज़े आने वाली है तो बड़ी इंटरस्टिंग स्टोरी आप बने रहना मेरे साथ आप देखना की क्या क्या चीज़े इहां पर होती है तो थोड़ा सा माप लोग को बता देता हूं कि राजा दुश्यंत एक काफी अbek कि राजा हुआ करते थे उनको दो चीज़ों का बड़ा सोग हुआ करता था एक तो सिकार का दूसरा में बोल लूँगा नहीं आप लोग समझ गए होंगे तो सिखार के निग गए थे किस चीज़ का सिकार मनलब पसु पक्रती जानों लिचंअ के लिए पहले की राजा और जब वो उनकी कुटियां में गए तो वहाँ पर जाकर देखते है वो आवाज लगाते है उनके पुरोईत वग्यरा कि महरसी कनव जी यहाँ पर है क्या तो अंदर से एक सुन्दर कन्या निकल कर आती है काओ कि हाँ बिटे अब बनी बात अब सीजे चलेगी स्मूथली तो एक कन्या हाँ से निकल कर आती है और वो बोलती है कि महरसी कनव जी तो यहाँ पर नहीं है वो कहीं भारत गए हुए है तो राजा दुशन्द पूछते है सकुंतला से फिर आप को नो आप अपना परीच्छे दीजिए तो बोलती है कि मैं कनव पुतरी सकुंतला हूँ तो वहाँ पर अचंबे में हो जाते है कोन राजा दुशन्द कि भाई साथ कनव जो महरसी है वो तो भ्रमचरिय है उन्हों नों तो पालन किया कि आजीवन भ्रमचरिय हूँगा तो सकुंतला को वो बोलते है दुश्यन कि महरसी जी तो भ्रमचरी है फिर आप कैसे होगी तो उन्होंने का कि नहीं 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 आप गलत ले गए मैं उनकी वास्तिक पुत्री नहीं हूँ मैं जैविक पुत्री नहीं हूँ मेरे वास्तिक माता पिता जो है वो विस्वमित्र और मेन का है उन्होंने मेरे को जंगल में छोड़ दिया और वहां से एक सकुंत नाम के पक्षी ने मेरे को उठाया और उठा कर महरसी जी की कुटिया के पास रख लिया और चुकि मेरा लालन पालन कोशन सब जो है वो किन्होंने किया महरसी कणो जी ने किया तो मैं ही उनको अपना पिता मानती है अब भाई साब सोच सकते हो अगर कोई रानी इतनी देर बात कर ले राजा से तो राजा तो मत्रमूगद हो जाएगे और फाइनली राजा ने परपोजल दे दिया कि बंजा तू मेरी रानी तैनू महल दवा दूंगा ये चिज़े दी तो राजा ने परपोजल दिया गंदर विभा का गंदर विभा का मतलब है कि लव मैरीज, अरेंज मैरीज इस टाइप के कुसे marriage लगा सकते हो तो पहले कि जब हम लोग ancient history पढ़ेंगे तो उसके अंदर विवा के अलग-अलग परकार पढ़ेंगे तो वहाँ पर गंदर विवा गंदा विवा नहीं बोलना है गंदर विवा तो गंदर विवा एक टाइप की arranged marriage ही हुआ करती थी हाँ उसको love come arrange लगा सकते है जैसे आपको कोई लड़की पसंद है और फिर बात करो घरवालों से घरवालों तो पहले पुछे बता जात क्या है कास्ट क्या है बाकी सारी चीज़े साइड में अगर भाई सब लड़का लड़की कुछ भी करते हो हमारे हाँ पर कोनो साथ रहने लगे तो जब साथ रहने लगे तो वहाँ पर कुछ टाइम के बाद क्या हुआ राजा दुष्यंत को चिंता हुई कि मेरा राज्य जो है मेरा राजपाट जो है वो मेरा वेट कर रहा है कोई ना कोई मेरे पीछे भी है तो मेरा राजय मेरे को बिला रहा और मेरे को जाना पड़ेगा तो शकुंतला को बोलते है कि मैं अब इजाज़ जाओंगा मैं कुछ टाइम के लिए आप से दूर रहूंगा क्योंकि मेरे को मेरा राजय भी देखना है ऐसा नहीं कि मैं सारी चीज़े ही इपर कर दू मेरा राज्य भी मैं एक छेतर का राजा हूँ अब आप सोच सकते हो कि वहाँ पर उन दोनों के अंदर इतना प्रेम था तो राजा दुश्यन सकुंदला से इजाज़त मांगते है तो सकुंदला बोलती कि ना जा छोड़के तेरी जुदाई को मैं बर्दास नहीं कर पाऊंगी वो चीज़े मजाग की है तो वहाँ पर क्या होता है कि राजा दुश्यन जो है न दो निशानी दे कर जाते है तो हाँ अब आप कहोगे कि सर्फ दो निशानी कौन सी तो पहले निशानी तो बता देता हूं कि आप प्यार में क्या देते हो लड़की को कहोगे अपना दिल देते हो और क्या देते हो यह बैसे अगर कोई गिफ्ट वगेरा देते हो तो क्या देते हो तो जैसे क्या था कि अगर आप किसी से पूछोगों तो कहेगा मलब पहले के टाइम कि भाई अंगूठी दी जाती है तो कही ना कहीं अंगूठी दी जाती है तो राजय दुषयंत् time ने अंगूठी दी किसको सखुंट्ला को और और भाई उसके बाई राजय दुषयंत् चलेगे दूसरी नीशानी भी थोड़ी इसके बाद क्या हुआ कि जो रानी सकुनतला है वो दुष्षंत के खालों में काफी खुई रहते थी और मदल इतना खुई रहते थी कि दीन दुनिया की दूसरी चीजों कि उनको कोई परवा नहीं थी उसके बाद कि कुछ टाइम के बाद वहां पर उनकी कटिया मंना पर नहीं अडि़ा गहिए थी जिनका नाम था दुरवासा रिसी तर बताया जाते हैं कि उसकार के अंदर구ее सभा उसकी बाद गब स्राब में अंतर होता हैं दोनों नशा करते हैं एक आसर लंबे टाइम तक रहता है एक कासर कम टाइम के लिए रहता है तो विच्छों आप ने देखा होगा कि पहले का सराप ऐसा हुआ करता था कि राजा स्वाब देते थे वो शराप देने के वाद खुद उसका सुलिशन बढ़ा देते थे तो वहाँ पर फिर हुआ कि जब सराप तो यह कहा कि भाई जो भी चीजे आफसोसरी हो जिसके बारे में भी आफसोसरी हो वो आपको तुरंट के तुरंट भूल जाएगा और सारी यादे उसके मिठ जाएगी तो भाई अब हुआ क्या अब फाइनली शकुंतला ने उन्हें माफी मांगे और कहा कि ऐसा मत करो उनके बिना मैं जी नहीं पाऊंगे तो उन्होंने फिर एक सोलीशन बताया काफी गिरगड़ा ही जब सकुंतला तो उन्होंने एक उपाय बताया क्या उपाय बताया कि जो तुम्हारे पास निसानी है उनकी अगर तुम वो निसानी उनको दिखा दोगी तो कहीना कि उनकी यादा आदास वापस आजाएगी, उसारी चीजे दुबारा से रिकॉल खर पाएंगे, तो उसके बाद हुआ क्या, कि दो निशानी थी, दो निशानी बता देता हूं कि जो दूसरे निशानी देखकर गए थे वो थे भरत, हाँ जी, सकुंतला और दुष्यंत का पुत्र भरत, ठीक ह उनकी आदास वापस आएगी, एक बार ऐसे ही कहीं भार जाते हुए, शकुंतला के उंगली से वो अंगूठी गिर जाती है, और वो एक सरोवर के अंदर, एक तलाब के अंदर, एक कोई के अंदर जाकर गिर जाती है, और जब अंगूठी जाकर गिरी, तो मसली उस अंगू तो अभी जल्दी इसका अंग्र होने वाला है, इतने ये चेज़े, आप लोग ध्यान तक मुना, ठीक है, मैं आप लोग की प्रोब्लम समझ सकता हूँ अच्छे से, कि इस टाइम के उपर आपके साथ क्या गुजररी होगी, आपका मन नहीं लग रहा होगा, पढ़ाई में मन जो गिर जाती और एक मचली उसको निगल जाती है, वहां राजा दुष्यन सब कुछ भूल चुके थे, पीच में भी और काफी लंबी स्टोरी लेकिन उसके उपर मैं नहीं जामगा, और फाइनली स्टोरी को स्किप करता हूँ, और फाइनली क्या हुआ, कि मच्छवारे को अंगूठी जहां मिली, और मच्छवारे ने वो अंगूठी राजा दुष्यन को दिखाई, और राजा दुष्यन को अपनी सारी पुरानी यादे, सब वापस उसको रिकॉल होगे उनको, और फाइनली दुष्यन और सकुंतला एक हो गए, और उनका जो पुत्तर था, उनक कितीन संताम हुई, चित्रा गंदा, विचित्तर वीरिये और भिस्म पितामा, हाँ जी भिस्म पितामा, और फिर आगे चलकर कोरो और पांडव वहीं से आपको कॉंचर्प दिखाई देगा, तो कहिना कि मा भारत भरत ये सारी चिजे एक तरफ दिखाई देती है, तो वो ज यूज किया गया है, यदा यदा ही धर्मत से गलानी भावती भारत, तो वो अरजुन के लिए यूज किया गया है, लेकिन वास्तिक रूप में यहां पर जो नाम लिखा वो राजा भरत और उन्ही भरत के नाम पर देश का नाम क्या आया, भारत, खेर कुछ लोग तो बोलत के नाम पर देश का नाम क्या पड़ा, भारत, खेर उतना हम लोग नहीं जाएंगे डिबेट के अंदर, लेकिन आप इतना ध्यानक ना कि भारत, राजा के नाम पर देश का नाम क्या पड़ा, भारत, इंडिया कहां से आया, इंडिया, हिंदोस्तान कहां से आया, कही ना कही हिंदोस जो पर्शियन लोग थे सिंथ सै को है बुलाते थे हिंदू और हिंदू से हिंदोस हिंदोस्तान बना कहीं नगी ये चीजे पड़ी अब सबसे बड़ा सवाल उठा कि देश का नाम क्या रखे इंडिया देट इस भारत ये जो देश का नाम है जब हमारा सविधान बन रहा था जब अपना कॉंसिटिशन तयार हो रहा था तो उनके सामने सबसे बड़ा चैलेंज आया कि अपनी कंट्री का नाम क्या रखा जाए अपनी कंट्री का नाम इंडिया रखे अपनी कंट्री का नाम भारत रखे अपने देश का नाम हंद्श्टान रखे या आर्यवर्थ रखे तो बच्च थोड़ा सा माप लोग को बता देता हूँ कि अपने देश का नाम हंद्श्तान कहीना के हंदू बर आ रहा था तो इसलिए सविधान सभा ने कहा कि नाम रखना ठीक नहीं होगा दूसरा गर मैं बात करूँ आरे वर्थ कही न कहीं वो एक special race को special नसल को सो कर रहा था तो कहीं न कहीं आरे वर्थ नहीं रखना पड़ा problem क्या थी कि जब East India Company हमारे हाँ पर आती है तो world level पर अपनी country का नाम जातर यूज करती है क्या India यूज करती है तो यहां के लोग को भी यही लगता था कहीं न कहीं कि East India Company ने India नाम यूज किया और कहीं न कहीं न कहीं इंडिया नाम उन्हीं का दिया हुआ है लेकिन ऐसा कुछ है नहीं मैंने आप लोग को बता दिया कि इंडिया और भारत कहां से आया तो इंडिया और भारत की स्टोडी ये बताई गई है अब वर्ड लावल पर अपनी country का नाम क्या चल रहा है इंडिया और यहां के लोग जनरली किसको प्रमोट कर रहे है भारत को जैसे फूर एक्जामपल जब आप गांधी के अंदोलन देखोगे तो वहां पर भी भारत माता की जै भारत वर्ड यूज किया जाएगा भारत छोड़ो अंदोलन कहीना की भारत वर्ड को ज्यादा प्रमोट किया जाएगा और चाहे वो मुसलिम मेंबर हो चाहे वो कट्री का नाम भारत हो लेकिन अधुरूब्लम क्या थी कि अपनी का नाम क्या चल रहा था इंडिया तो हम इक बीच का रस्ता निकालां एक तरीका निकाला कि अगर बीच का नाम क्यों ना दोनों रखते India that is भारत और आप constitution के अंदर जहाँ जहाँ इंडिया पढ़ोगे वहाँ वहाँ पर आपको भारत वर्ड दिखाई देगा जैसे आप preamble पढ़ते हो प्रस्तावना पढ़ते हो तो वहाँ पर भी आपको India, we the people of India हम भारत के लोग और मैंने पहले बताया कि अपने सविधान में लगबख 677 times इंडिया और भारत वर्ड लिखा हुआ है तो constitution का article 1 उसमें लिखा हुआ है India that is भारत इंडिया जो की क्या है भारत है तो यहाँ पर नाम की पीछे की स्टोरी समझ में आ गई होगी एक थोड़ा सा example में आप लोग को बता देता हूँ अभी कुछ time पहले क्या हुआ था कि नमय नाम के एक वेक्ती थे एक candidate थे दिल्ली का ही resident था उनका और उन्होंने सुप्रिम कोर्ट में पेटिशन लगाई और पेटिशन लगा कर क्या कहा कि अपनी country का नाम इंडिया नहीं होना चाहिए अपनी country का नाम क्या होना चाहिए भारत होना चाहिए कही ना कही colonial period को जदर्साव का है तो कही ना कही अपनी country का नाम भारत होना चाहिए हलाकि सुप्रिम कोर्ट में इस पेटिशन को रद कर दिया था तो वो statement यहाँ पर आपको दिखाई देगी खेर मैंने बढ़ाए कि India जो की भारत है India that is भारत यह जो वर्ड है यह पहला तो बताएगा आपको name of country तो बच्चों सबसे important point यही है आपको याद रखना कि अपने देश का नाम क्या है और किस article में अपने देश का नाम लिखा हुआ है वो article है article 1 मैंने ये भी बताए कि India वर्ड कहां से आया भारत वर्ड कहां से आया तो India that is भारत यह जो दो वर्ड है यह कही ना कहीं reflect करेंगे क्या name of country देश का नाम दरसाएंगे आपसे question पूछेगा exam के अंदर which of the following article reflect name of country कौन सा अनुचेद देश का नाम दरसाता है तो आप जवाब दोगे कौन सा अनुचेद अनुचेद एक article 1 वहाँ पर आप confused भी हो सकते हो क्योंकि वहाँ पर आपको preamble भी देगा प्रस्तावना भी देगा वहाँ पर आपको article 2 भी देगा तो आपको ध्यान रखना है किस article में अपनी country का नाम लिखा हुआ है article 1 के अंदर India that is भारत इंडिया जो की भारत है ये ध्यान रखना है खेर आगे बढ़ते हैं तूसरा लिखा हुआ है राज्यो का संग होगा अब इसका मतलब क्या है देखो बच्चो थोड़ा सा बता देता हूँ कि अपना constitution जो है अपना सविधान जो है उसकी language बड़ी को complex लिखी हुए बड़ी जटिल भासा लिखी हुए ऐसी ऐसी चीजे दिखाई देंगी वहाँ पर आपको Hindi और English के अंदर कि अगर आपको Hindi के word नहीं समझ में आ रहे तो आप English की तरफ जाओगे आपको English समझ में नहीं आ रही तो आप Hindi की तरफ जाओगे तो आपको समझ में नहीं आएगा या actual meaning क्या है और यही reason है कि हमारा सविधान हम से दूर होता गया क्योंकि उसकी language बड़ी complex है तो आप ऐसे से word पढ़ोगे भूत लक्सी दंडिक विधियो से समरक्षन आपको समझ में नहीं आएगा कि भाई सविधान के अंदर लिखा हूँ है किसी मंतर का नाम है ठीक है तो यहाँ पर ध्यान लखना कि ऐसे से चीज़े सविधान के अंदर दिखाई देगी बड़ी complex है और यही कारण है कि आज के बच्चे जो है जातर जो है सविधान के बारे में दो ही चीज़े जानते हैं दो या तिन जीज़े एक तो 26 जनवरी 26 जनवरी 1950 को लागू हुआ 1950 को commence हुआ एक आपको पता है कि सविधान बनाने में सबसे बड़ा contribution भीमरा उंबेड कर जीगा था तो पूछते हैं कि भीमरा उंबेड करने सविधान बना है यह बोलते हैं एक यह पता है कि हाँ आँ मारे पास एक प्रस्तावना है जिसमें We the People of India यह लिखा हुआ है बाकी कुछ नहीं पता और उसका सबसे बड़ा कारण यह है कि इसकी language बड़ी complex है और complex language होने के कारण यह सविधान अपना हमसे बिछरता जा रहा है हमसे दूर होता जा रहा है ठीक है जैसे पहले संस्कृत ही ना संस्कृत 10th क्लास तक पढ़ाई जाती थी फिर 8th क्लास तक फिर 7th फिर 6th क्लास तक और आज संस्कृत के अंदर सिरफ हमें 2-3 चीजे ही पता है और क्या पठती-पठत-पठंती उससे भार कुछ नहीं बता पुछा भाई संस्कृत इतना ही पता मैंने खुद 8th क्लास तक संस्कृत पढ़ाई है तो मेरे को इतना ही पता है पठती-पठती-पठंती और भाई दूसरा और बता देता हूँ सेम कंडिशन कहीं ना कहीं इंगलिस में ही है कि हमें 2-4 स्टार्टिंग की स्टेट्मेंन पता है तो जैसे क्या था कि मैं ऐसे एक बार आज से लग वह तीन-चार साल पहले की बात है तो आपने सुना होगा कि एक इंस्ट्ट्ट काफी चलता था और उसके नीचे लिखा रहा है था मातर 90 गंटे में अंगरे जी बोलना सीखिए खेर मैं नाम नहीं लूँगा वरना उनको लोग का प्रमोशन हो जाएगा मातर 90 गंटे में अंगरे जी बोलना सीखिए आज कल तो ऐसे ऐसे आगए मातर 90 गंटे में अंगरे जी बोलना सीखिए और लड़की को करिए इंप्रेस खेर आपने देखा ओगो तो जोतिस भी एक सेख दिखाई देंगे मातर दो गंटे में मनचा प्यार चाहे भाई सब इस तरीके से इंप्रेस करते है मलब आप अगर एक बार आपकी नजर पढ़ गई ना उनके उपर तो आप सोचो यार एडमिशन ले ही लेता हूँ दो तीन चीजी आती है हाई हाव अर यू या फिर सीधा जाते है आई लव यू तीन चीजी आती है उससे आगे कुस ने और भाई सा थोड़ा सा लड़की ने बोल दिया ना इंग्लिस के अंदर फिर नीचे लिखते हो वट सब एक हम मेरे को आज तक समझ में नहीं है कि हम का मितलब क्या होता है मैं हाँ होता है ना होता है मेरे को ऐसा लगता है यह जिसा एक कोई लड़की रिपलाई करते है HMM तो यह एक टाइप का सिंबल है क्या? कि भई वो तिर को मना कर रही है जयादा बात मत कर आप लंबे-लंबे मैसेज भेजते हो कि भाई कि यह है और सारी स्टेट में लिखते हो और नीचे लड़की का मैसेज आता है HMM और भाई साब आप दिल तूट जाता है और दिल भी जासे तूटा कि पता नी भाई क्या हो गया वो सिरफ HMM लिखने से मेरे को आज तक समझ भी भी जाए कि हम लोगों ने संजी तो जैसे आप लोग के इंग्लिस में हाथ-टंग है संस्कृत के अंदर हाथ-टंग है तो कहीं न कहीं वो चीजे कहीं आप प्रोब्लम फेस करोगे तो कोई दीकत नहीं है काम चल रहा है, सबका चल रहा है, मेरा भी चल रहा है, आपका भी चल रहा है, आपका भी चल रहा है, खुशिया मनाते रहो, कोरोना ऐसे ही बीच जाएगा, टाइम प्रेड जल्दी चला जाएगा, बुरा टाइम प्रेड आ रहा है, अच्छा भी आएगा, आपका भी आएग कि अपना तो खहूंगा निए कि हो सकता है कि वीडियो मेरी मुम्मी भी देखे मेरे घरवाले भी देखे और कहें कि बटा आ जा तना मैं बता हूं यह कहा रहा था कि लास में अर्या निव स्टेटमेंट थी भी पीच में तो यह चीजे थी आप बोर हो गए अंगिसलेट होड देता हूं तो उनी चीजों के उपर मैं बात कर रहा था कि सविधान के अंदर बेसिक नोलेज हमें बहुत कम है जातर चीजे छूटती जा रही है तो मैं आपको गैरेंटी देता हूं कि सविधान के अंदर 10-15 क्लासे जब आप ले लोगे न तो आप बिलकुल मांश्टर हो इंडिया और दूसरा भारत नाम ठीक है इंडिया की स्टोरी भी आपने समझी भारत की स्टोरी भी आपने समझी तो आर्टिकल वन में अनुछेद एक के अंदर पहली स्टेटमेंट आपको यहां तक समझ में आ गई अब कई बच्चे सोच रहे हों यह दो वर्ड को समझान में पढ़ो और UPSC लेवल तक पढ़ो टेंशन नालो उस चीज़ की ठीक है अगला लिखा हुए यूनियन ओफ स्टेट राज्यों का संग होगा अब इसका मतलब क्या है तो देखो यहां पर मैंने लिखा इस आर्टिकल डिल्स विद यह आर्टिकल डिल करता है पहले तो द देट बताया है राज्यों का संग बताया है इस राज्यों के संग का मतलब क्या होता है देखो यहां पर क्या है कि देश का वर्नन जो है वो संग के रूप में है हमारे जो देश उसको संग बताया गया अब यह संग क्या होता है उसके उपर बात करेंगे लेकिन सविधान का जो structure है वो संग यह है तो completely बात करेंगे आगे जैसे classes बढ़े कि उसके उपर बात होगी कि देश का जो वर्णन है वो संग के रूप में है कही ना कहीं India that is भारत India जो की भारत है उसको राज्यों का संग बताया गया इस राज्यों के संग का मतलब देखो क्या है अप बिसका स्कीन सोट ले लिजिए चलते है अब देखो मैंने कहा कि राज्यों का संग इस राज्यों के संग का मतलब क्या है भारतिय संग है वो राज्यों के मद्द सम्जोते का परावधा नहीं है अमेरिका की तरह Indian Federation is not the result of an agreement among the state like the American Federation मनलब जैसे अमेरिका में हुआ था अमेरिका में बच्चो क्या हुआ कि अमेरिका के जो स्टेट थे वो सारे इकटा हुए और उन्होंने फिर एक के USA United State of America मना लिया यहां पर भारत यहां पर क्या है अमेरिका के अंदर कि अमेरिका के जितने भी स्टेट है मालो 50 स्टेट है वहां पर Constitution के अकोर्डिंग और वो अपने आपको Union से अलग कर सकते है लेकिन भारत को संग के रूप में और संग का मतलब है जिसको तोड़ा ना जा सके तो देखो एक बर देखना यहां पर कि यह अपना संग है और संग के अंदर राज्य आते अब इस राज्य का मतलब क्या होता है उसके उपर बात करेंगी और भारत के जितने भी राज्य है वो अपने आपको संग से अलग नहीं कर सकते कहने का मतलब है कि अमेरिका की तरह नहीं है अमेरिका की तरह क्यों नहीं है कि अमेरिका के जो स्टेट है अमेरिका के जो राज्य है वो अपने आपको यूनियन से अलग कर सकते है लेकिन इंडिया के जो स्टेट है वो अपने आपको यूनियन से अलग नहीं कर सकते है तो यहाँ पर मैंने लिखा इंडियन फेडरेशन इसका मकलब यह हुआ कि कोई भी स्टेट, इंडिया का कोई भी स्टेट, भारत में जितने भी राज्य है, वो अपने आपको भारतिय संग से अलग नहीं कर सकते हैं, आप एक बार देखना है हैं पर कि एक स्टेट से दूसरा स्टेट बन सकता है, लेकिन वो भारतिय संग में इंडियन यूनियन में आएगा, वो अपने आपको भारत से अलग नहीं कर सकता, जैसे एक एक एक्जामपल देता हूँ, मालो कल की डेट को मन हुआ किसका, मालो की मेरे स्टेट का ही मन हुआ हरियाना का, उसने कहा कि मैं अपने आपको खुद से अलग करूँगा, भारत से एक अलग देश होगा, हरियाला देश है, कुछ भी XYZ उचका नाम रख दिया, ध्यान रखना ऐसा कोई प्रोविजन कोंसेटिशन के अंदर नहीं है, हाँ, एक स्टेट से दूसरा स्टेट बन जाएगा, कल की डेट को ऐसा हो, जैसे पंजाब और हरियाना को मिला दिया तो यही बात मैंने यहाँ पर लिखी है, आगे लिखा भी हुआ है, राज्यों को संग से अलग होने का अधिकार नहीं है, श्टेट वो आपने आपको फेडरेशन से अलग नहीं कर सकते, तो बच्चों आपने देखा, कि आर्टिकल वन में, अनुछिद वन में एक तो लिखा हुआ है, इंडिया, इस भारत, इंडिया जो की भारत है, और दूसरा लिखा हुआ है, सेल भी है, यूनियन ओफ स्टेट, राज्यों का संग होगा, और इस राज्यों के संग होने का मलब क्या हुआ, कि राज्ये जो है, वो संग से अलग होने का अधिकार नहीं है, वो अपने आपको संग से अलग नहीं कर सकते और थोड़ा सा और याद करनी के लिए मैं बता देता हूँ कि हमारे यहाँ पर जनरली क्या है कि संग और राज्य मलब यूनियन और स्टेट कौन-कौन यूनियन और स्टेट इन दोनों के बीच में बाप बेटे जैसा वाला रिस्ता है कैसा रिस्ता है कि यहाँ पर अगर राज्य बेटा है तो संग्य है उनके पिता है उनका बाप है और कहा गया है कि अपने आपको किस से अलग नहीं कर सकते बेटा जो हो बाप से अलग नहीं हो सकता लेकिन हमारे हाँ तो क्या होता है कि जैसे ही बेटे की उमर होती है और सबसे पहला पहली तकरार कब आती है जब मानलों उसको कोई लड़की पसंद और घरवालों से बात करे कि यह है यह लड़की और पिता ने मना कर दे तो पहली तकरार तब आएगी यह भाईसा बिलकुल नहीं और जैसे जैसे थोड़ा साथ टाइम और भी था तो प्रोपरिटी को लेकर एक से मैं बहुत सारी केसिस बगएरा पढ़ता हूं तो जब यह चीजे सुनता हूं तो यहाँ पर दिखाई लेता है तेकिन ध्यान लखना सविधान के अनुसा संग और राज्ये में बाप बेटे जैसा रिषता है कि बेटा आपने आपको कभी भी बाप से अलग नहीं कर सकता तो यहाँ पर राज्यों को संग से अलग होने का अधिकार नहीं है यह चीज बच्चो ध्यान लखना कि वो अपने आपको संग से अलग नहीं कर सकते अब दूसरा देखो क्या है कि यहाँ पर लिखा है कि according to article 1 अनुछेद 1 के अनुसार the territory of India territory of India में क्या आता है भारती राज्ये शेतर में क्या आता है भारत के जितने भी state है भारत के जो इतने भी राज्ये है उन राज्यों का छेतर आएगा हिंदी में लिखा हुआ है अनुछेद 1 के अनुसार भारती राज्ये शेतर में राज्यों का छेतर आएगा जितने भी राज्ये उनका छेतर आएगा दूसरा क्या है संग राज्य शेतर आएगा union territory हमारे हाँ पर वो आएगी और तीसरा आएगा territory that may be acquired by government of India भारत सरकार द्वारा अरजित राज्य शेतर भारत सरकार ने outer जो भी state को अपने हाँ पर acquired किया है वो article 2 के अंदर हम लोग आगे discuss करेंगे भारत ने जो भी छेतर अरजित किया है वो भी किस के अंदर आएगा territory of India के अंदर तो अगर कोई पूछे कि constitution के article 1 के according territory of India में क्या क्या आता है तो सबसे पहले territory of states आता है फिर union territory आता है और वो territory जिसको government of India ने acquired किया हो दुबारा repeat कर देता हूँ मैं एक बार last slide दुबारा दिखा देता हूँ तो यहाँ पर article 1 में लिखा हुआ था India that is भारत salvia union of state इंडिया जो की भारत है राज्यो का संग होगा और फिर उसके बाद आपको दिखाई दिया कि यहाँ पर name of country है यहाँ पर राजवेस्था का परकार है और यहाँ पर federal structure नहीं है union बताया गया है एक question simple सा आप लोगों से कुछता हूँ बच्चो according to article 1 अनुछेद एक के अनुसार भारत को क्या बताया गया है पहला option में देगा federal उसके बाद quasi-federal संगिये अर्ज संगिये तीसा देगा union of state और लास्ट देदेगा ननोफबो तो ध्यान रखना article 1 में साफ तोर पे लिखा हुआ है क्या union of state राज्यो का संग होगा article 1 की स्टोरी यहाँ पर आपको दिखाई लेगी next slide देखना आप यहाँ पर मैंने बता है कि Indian federation is not the result of an agreement among the state like the American federation भारती संग जो है वो राज्यो के मद्दे समझोते का प्रावधान नहीं है किसकी तरह अमेरिका की तरह है state have no right to see from the federation राज्यो को संग से अलग होने का दिकार नहीं है और राज्यो का छेतर के अंदर क्या क्या आता है आर्टिकल वर्ण कंप्लेट यहां पर समाप्त होता है एक पर रोक नहीं है